हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम class 10 का अध्याय नंबर 8 जो त्रिकोणमिति का परिचय है, यहाँ पे हम त्रिकोणमिति के परिचय जो है इसके कुछ बेसिक कंसेप्ट को समझेंगे और इसके प्रश्नावली नंबर आठ ए का कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, इसके बेसिक कंसेप्ट को समझते हैं। तो फ्रेंड्स, जो त्रिकोणमिति है उसको पढ़ने से पहले आपको समकोण त्रिभुज पता होना चाहिए कि समकोण त्रिभुज होता क्या है। तो फ्रेंड्स, आप को समकोण त्रिभुज बनाइए। समकोण त्रिभुज का मतलब होता है कि एक कोण नब्बे अंश का होना चाहिए। जैसे देखिए, ये यहाँ पे नब्बे अंश है तो नब्बे अंश के सामने की भुजा हमेशा कर्ण होता है। यहाँ पे यदि हम ये थीटा कोण लेते हैं तो थीटा कोण के सामने की भुजा हमेशा लंब होता है और जिस पे ये कोण बना है वो आधार होता है। ठीक है फ्रेंड्स, आधार होता है। तो यहाँ पे आपको प्रश्नावली नंबर आठ ए लगाने के लिए आपको बेसिक फार्मूला पता होना चाहिए। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट फार्मूला पता होना चाहिए पाइथागोरस प्रमेय, कि पाइथागोरस प्रमेय होता क्या है। पाइथागोरस प्रमेय, देखिए पाइथागोरस प्रमेय में फार्मूला याद होना चाहिए कि कर्ण का स्क्वायर जो होता है, देखिए कर्ण का स्क्वायर इक्वल टू आधार का स्क्वायर, ये बेसिक फार्मूला है फ्रेंड्स, तभी आप प्रश्नावली नंबर आठ ए के क्वेश्चन को लगा, लगा पाएंगे। तो आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ये फार्मूला पता होना चाहिए आपको एक। और इसके बाद आपको लाल बटा के कक्का, यानी कि लाल बटा के कक्का से परिचित होंगे, लाल बटा के कक्का, ये फार्मूला आपको तो पता होगा। देखिए यल अपान के को क्या कहते हैं, यहाँ बस याद रखिएगा साइन थीटा, ठीक, और ए अपान के को याद रखिएगा कास थीटा, ठीक है, और यल अपान ए को याद रखिएगा टेन थीटा। इतना यदि आपको पता है कि यल अपान के को साइन थीटा कहते हैं, ए अपान के को कास थीटा कहते हैं, यल अपान ए को टेन थीटा। देखिए यहाँ यल का मतलब होता है लंब, लंब से समझिएगा, यल का मतलब लंब, के का अर्थ होता है कर्ण, ए का अर्थ होता है आधार, ठीक है। चलिए बेसिक फार्मूला लिखते हैं। बेसिक फार्मूला क्या है कि साइन थीटा, पहला आता है sine theta. Sine theta equal to होता है, देखिए यल अपन के होता है, यल का मतलब वो लंब और के का अर्थ हुआ कर्ण, ठीक है। अब आइए कास थीटा लिखिए। कास थीटा बराबर क्या होता है, देखिए यहाँ पे आ जाइए, कास थीटा बराबर क्या होता है ए अपन के, यानी कि ए अपन के, ए का अर्थ हुआ आधार, के का अर्थ हुआ कर्ण। साइन थीटा के बाद आता है टेन थीटा।
Tan theta equal to क्या है, एल अपान ए है, एल अपान ए, एल का मतलब लंब, ए का अर्थ हुआ आधार, ठीक है। अब इसी का अपोजिट क्या होता है, साइन थीटा का अपोजिट होता है कोसेक थीटा, कोसेक थीटा यानी कोसेक थीटा का अर्थ हो गया कि यहाँ एल अपन के है तो के या के अपन ए हो जाएगा, या पलट दीजिए, ठीक है। तो के का अर्थ हुआ कर्ण पटा के, एल का मतलब हुआ लंब, ठीक। फिर इसके बाद है कास का अपोजिट होता है सेक, सेक थीटा यानी सेक ए अपन के है तो के अपन ए कर दीजिए इसी को, के का अर्थ हुआ कर्ण। ये सभी फार्मूला प्रश्नावली नंबर आठ ए लगाते समय यूज होगा, ठीक है फ्रेंड्स, आधार। इसके बाद आता है टेन, टेन का अपोजिट होता है काट थीटा, काट तो काट का अपोजिट क्या हो, मतलब कि एल अपन ए है टेन का, तो काट का हो जाएगा ए अपन एल, ए का अर्थ हुआ आधार, इसके बाद हो गया लंब। यह फार्मूला यदि आपको इतने फार्मूला यदि पता है तो आप प्रश्नावली नंबर जो आठ ए का जितने भी क्वेश्चन हैं उस सभी क्वेश्चन को यहाँ पे आप सॉल्व कर ले जाएंगे। तो फ्रेंड्स आपको दिखाते हैं प्रश्नावली नंबर आठ ए क्या है आपके सामने। चलिए आइए यहाँ पे देखिए कि प्रश्नावली नंबर आठ ए में कौन सा सवाल है। देखिए ये आपके सामने प्रश्नावली नंबर जो आठ ए है इसकी क्या सवाल है, यहाँ पे देखिए प्रश्नावली नंबर आठ है इसका। देखिए अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, आपके सामने क्वेश्चन है कि एक त्रिभुज ए बी सी में कोण बी नब्बे अंश से ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर, बी सी बराबर बारह सेंटीमीटर हो तो sine A cos A tan A के मान ज्ञात कीजिए। तो फ्रेंड्स आपको यदि जो फार्मूला बताए हैं वो फार्मूला यदि आपको पता है तो ये सवाल लगा लेंगे। चलिए यहाँ पे लगाते हैं सवाल। देखिए वही सवाल यहाँ पे पहले से लिख के रखें कि जिस जिससे आपका समय बचे। क्या है कि प्रश्न नंबर आठ ए का एक क्वेश्चन अभी पढ़ के आपको दिखाएं कि एक त्रिभुज ए बी सी में कोण बी नब्बे अंश, ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर, बी सी बराबर बारह सेंटीमीटर हो तो sine A cos A tan A के मान ज्ञात कीजिए। देखिए इस तरह के यदि क्वेश्चन आपको आते हैं एग्जाम में तो पहले त्रिभुज बनाना यानी कि समकोण त्रिभुज बनाना आना चाहिए। देखिए अपने मन से ऐसे खींच लीजिए, समकोण त्रिभुज जो बताए हैं ऐसे अपने मन इच्छा अनुसार खींच लीजिएगा और बस नाम देते समय ध्यान दीजिएगा। जहाँ पे कोण बी यानी जो नब्बे अंश को देखिए अब बी की जगह पे ए दे सकता है, सी दे सकता है, जो दे, मैंने कि जो यहाँ पे नब्बे अंश कोण रहेगा वह यहाँ पे लिखिए। देखिए बी दिया कितना नब्बे, तो यहाँ पे बी बनाइए, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पे आपको ज्ञात क्या करें, ए का मान साइन ए ए ए, तो जो ज्ञात करना होगा यहाँ पे अपने इच्छा अनुसार यहाँ पे रखिए, ए यहाँ पे रख दीजिए, ठीक। देखिए sine A cos A tan A, A ज्ञात करना है ए यहाँ पे लिख लीजिए। इसके बाद क्या करना है, ए बी, देखिए त्रिभुज का नाम दिए A B C, A B हो गया, सी यहाँ पे दे दीजिए, ठीक है। तो देखिए ये नब्बे अंश है, और जिस पे कोण है इसका नाम ए है, ठीक है। अब चलिए फार्मूले का यूज करते हैं। अब देखिए दिया क्या, ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर। देखिए ए बी है यानी कि ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर है, ठीक है। ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर, बी सी बराबर बारह। देखिए बी सी ये दिया है बारह, ठीक है। देखिए साइन ए कास ए टेन ए ज्ञात करने के लिए हमको त्रिभुज, जो समकोण त्रिभुज होता है इसकी तीनों भुजाएं ज्ञात होना चाहिए। त्रिभुज की तीनों भुजा ज्ञात करने के लिए हम क्या, यहाँ पे दो भुजा तो पता है, तीसरी भुजा नहीं पता है। तीसरी भुजा नहीं पता है तो इसके लिए हम कौन सा फार्मूला लगाएंगे, पाइथागोरस प्रमेय। तो यहाँ पे लगाइए पाइथागोरस प्रमेय। पाइथागोरस प्रमेय से क्या होता है अभी बताएं सभी फार्मूला। फार्मूला यदि पता है तो आप लगा लेंगे पाइथागोरस प्रमेय। पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय फार्मूला क्या है अभी बताएं, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ये फार्मूला होता है। इसी फार्मूले पर रखिए। देखिए नब्बे अंश के सामने की भुजा बताते समय बताते हैं, बताए हैं कि ये कर्ण होता है, ठीक। और जो थीटा होता है इसके सामने की भुजा हमेशा क्या होता है, लंब होता है, अभी बताए हैं पीछे। और जिस पे ये बना है ये आधार होता है, ठीक है। चलिए यहीं पर रख दिए। कर्ण आपको पता करना है, कर्ण नहीं दिया है तो कर्ण का स्क्वायर रहने दीजिए। आधार दिया है, आधार पाँच दिया है, पाँच का स्क्वायर हो गया, प्लस है प्लस, लंब कितना है बारह है, बारह का स्क्वायर कर दीजिए। देखिए पाँच के स्क्वायर करेंगे पचास पच्चीस हो गया, बारह के स्क्वायर करेंगे एक सौ चौवालीस होगा, ठीक है। अब यहाँ पे जब एक सौ चौवालीस हो गया, ये कर्ण हो गया, कर्ण का स्क्वायर, यानी कि कर्ण का स्क्वायर जब पच्चीस एक सौ चौवालीस जोड़ेंगे तो कितना होगा, पाँच चार नौ हुआ, चार दो छः, एक सौ उनहत्तर। देखिए स्क्वायर, स्क्वायर हटाने के लिए क्या करते हैं, यहाँ से रूट लेंगे तो कर्ण बराबर कितना जाएगा, एक सौ उनहत्तर का जो वर्ग होता है कितना होता है फ्रेंड्स, तो एक सौ उनहत्तर का तेरह होता है, यानी कि यहाँ पे कर्ण कितना आ गया तेरह। देखिए यहाँ पे तेरह आ गया। चलिए आपको पता क्या करना है, देखिए यहाँ पे आपको पता करना है, यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ पता क्या करना है, साइन ए पता करना है, कास ए टेन है। तो चलिए यहाँ पे लिखिए साइन ए, क्या लिखेंगे, साइन ए। अब साइन ए बराबर फार्मूला क्या है अभी बताएं। देखिए यहाँ फार्मूला देख लीजिए, साइन थीटा या साइन ए बात एक ही है, तो क्या है एल बाई के है। एल बाई के का मतलब लंब बटा के कर्ण। यहाँ पे लिखिए लंब बटा के, अभी बताएं लंब बटा के कर्ण। देखिए अब लंब कितना है यहाँ पे, लंब बराबर है क्या बारह, तो यहाँ लंब बराबर बारह लिखिए, और लंब बटा के कर्ण है, कर्ण कितना है तेरह है, तो बटा के तेरह लिख दीजिए। ये आपका आंसर हो गया, यानी साइन ए का मान ज्ञात कर लिया आप, साइन ए का मान ज्ञात कर लिया। इसी तरह चलिए कास ए का ज्ञात करते हैं। कास ए बराबर फार्मूला क्या बताएं आपको, चलिए आप फिर से दिखाते हैं आपको कि कास ए बराबर क्या है। तो कास ए बराबर देखिए, कास ए बराबर ए अपन के, यानी कि आधार बटा के कर्ण, यानी कि यहाँ पे क्या है आधार बटा के कर्ण, तो यहाँ लिखिए आधार कर्ण, आधार बटा के कर्ण। चलिए यहाँ पे आइए, अब इस त्रिभुज में देखिए आधार कितना है, देखिए आधार कितना है पाँच है, तो यहाँ पे पाँच लिखिए आधार, और कर्ण कितना है तेरह है, तो यहाँ पे तेरह लिख लीजिए। देखिए ये आपका कास ए भी ज्ञात हो गया, ठीक है। अब इसके बाद क्या देखिए साइन ए ज्ञात कर लिए, कास ए ज्ञात कर लिए, टेन ए ज्ञात करना है, तो टेन ए बराबर लिखिए यहाँ पे टेन ए बराबर। चलिए फार्मूला दिखाते हैं, टेन ए बराबर क्या है फार्मूला, टेन ए बराबर यल अपान ए, यल का मतलब लंब बटा के आधार, यानी फार्मूला क्या है टेन लंब बटा के आधार। यहाँ पे क्या लिखेंगे आप, लंब बटा के आधार। चलिए यहाँ पे देखिए लंब कितना दिया है, लंब दिया है बारह, यानी कितना लंब है, लंब बारह है, और बटा आधार कितना है, आधार बराबर पाँच है, ये हो गया आपका, ठीक है। तो देखिए इस तरीका से सिंपल तरीका से आप क्वेश्चन नंबर वन है, ठीक है, ये देखिए क्वेश्चन नंबर वन है, टू है, थ्री है, फोर, फाइव, जितने भी प्रश्नावली नंबर आठ ए का है क्वेश्चन, किसी भी बुक का हो फ्रेंड्स, आठ ए हो, किसी भी बुक का हो, यदि इस बेस पे आप क्वेश्चन लगाते हैं तो आपका क्वेश्चन कभी रॉन्ग नहीं होगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इस तरीके से क्वेश्चन अब क्या करेंगे, आज हम क्वेश्चन नंबर वन पढ़े हैं, कल हम दो तीन चार पाँच, दो तीन चार क्वेश्चन कल हम पढ़ेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.